दोस्तों, जब भी हम गैस सिलेंडर को रिफिल कराते हैं तो रिफिल कराने के बाद में गवर्नमेंट की तरफ से कुछ पैसे आपको सब्सिडी के तौर में वापस दिए जाते हैं। बहुत सारे कंज्यूमर्स के खाते में ये पैसे तो आसानी से आ जाते हैं, लेकिन बहुत सारे ऐसे भी कंज्यूमर हैं जिनके खाते में पैसे नहीं आते हैं या फिर आते भी हैं तो उन्हें पता नहीं लगता है कि उनके खाते में कब पैसे दिए गए हैं, किस Bank account में पैसे आए हैं, कितना अमाउंट दिया गया है। तो ये सारी जानकारी को कैसे आप खुद से ऑनलाइन चेक कर सकते हैं, इस video में आपको बताने वाला हूँ। इस video को देखने के बाद में आप खुद से ही सब्सिडी का अमाउंट चेक कर पाएंगे, चाहे आपका कनेक्शन इंडियन का हो, एचपी का हो या फिर भारत गैस का हो, सभी कंपनियों के बारे में आप चेक कर पाएंगे। तो कैसे चेक करना है हम लोग लाइव देखने वाले हैं, तो चलिए शुरू करते हैं।
lpg गैस
सिलेंडर पर मिलने वाली सब्सिडी को खुद से ही चेक करने के लिए आपको सबसे पहले अपने ब्राउज़र को ओपन कर लेना है और यहाँ पर आपको सर्च करना है माई एलपीजी। माई एलपीजी लिख करके जैसे ही आप सर्च करेंगे तो आपके सामने my L P G dot in करके website आ जाएगी। तो आपको इस यूआरएल पर क्लिक कर लेना है। क्लिक करते ही आपके सामने my L P G dot in website open हो जाती है। ये गवर्नमेंट की ही website है। आप यहाँ पर देखेंगे भारत गैस, एचपी, इंडियन तीनों ही एजेंसी की gas subsidy को आप चेक कर सकते हैं। तो यहाँ पर gas subsidy को चेक करने के लिए आप यहाँ पर देखेंगे तीन सिलेंडर दिखाए गए हैं। तो यहाँ पर जिस भी कंपनी का आपका गैस कनेक्शन है आपको उस सिलेंडर पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर मैं तीनों ही कंपनियों के बारे में बताने वाला हूँ। तो सबसे पहले तो मैं इंडियन के ऑप्शन पे क्लिक कर देता हूँ। क्लिक करते ही आप my Indian dot in website पर आ जाते हैं। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा गिव योर फीडबैक ऑनलाइन, आपको इस ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। इसके बाद में प्रोडक्ट्स में आपको एलपीजी सेलेक्ट कर लेना है और यहाँ पर आपको lpg subsidy टाइप कर देना है। इसके बाद में प्रोसीड के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। इतना करते ही आपके सामने सेलेक्ट कैटेगरी, सब कैटेगरी करके एक मेनू आता है। तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा सब्सिडी रिलेटेड पहल, आपको इस ऑप्शन पे क्लिक करना है। क्लिक करते ही आपके सामने सब कैटेगरी डिस्प्ले हो जाती है, जिसमें पहला है सब्सिडी नॉट रिसीवेड, सेकंड है आधार लिंकिंग इशू और इसके अलावा कोई भी अदर इशू है तो थर्ड ऑप्शन पे क्लिक कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम सब्सिडी के बारे में जानने वाले हैं, तो यहाँ पर हम फर्स्ट ऑप्शन को ही क्लिक कर लेते हैं। इतना करते ही आपके सामने इंडियन ऑयल का lpg subsidy को चेक करने के लिए पेज डिस्प्ले हो जाता है, जहां पर आपको मोबाइल नंबर या फिर ईमेल आईडी में से एक इंफॉर्मेशन आपको शेयर करनी है। तो यहाँ पर मोबाइल नंबर ज़्यादातर लोगों के अकाउंट से लिंक रहता है, तो आप डायरेक्टली मोबाइल नंबर फिल करके सबमिट कर सकते हैं। और अगर आपको अपनी एलपीजी आईडी पता है जो कि आपके पासबुक और एसबी पर प्रिंटेड रहती है, तो आप यहाँ पर फिल कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम मोबाइल नंबर के माध्यम से ही चेक करना चाहते हैं तो हम मोबाइल नंबर को फिल कर देते हैं। इसके बाद में कैप्चा के सेक्शन में आकर के I am not robot के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है और यहाँ पर दिए गए सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक करते ही आपके सामने एक सीट डिस्प्ले हो जाती है, जहां पर आप देखेंगे जो भी आपने रिफिल को बुक किया है, किस डेट को बुक किया है, कितना आपने अमाउंट का पेमेंट किया है। यहाँ पर जो एजेंसी है उसका जो कैश मेमो नंबर है वो भी आपको देखने को मिल जाता है।
साथ ही में यहाँ पर आपको सब्सिडी अमाउंट भी देखने को मिल जाता है, जितना अमाउंट आपके बैंक खाते में ट्रांसफर किया गया, किस डेट को किया गया है, डेट भी आप यहाँ पर देख पाते हैं। और साथ ही में ये जो सब्सिडी है किस Bank account में शेयर की गई है, यहाँ पर आप देखेंगे इलाहाबाद यूपी ग्रामीण बैंक का जो अकाउंट है उसके फोर डिजिट आपको लास्ट के दिखाए गए हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं इस Bank account में इस सब्सिडी ट्रांसफर की गई है। तो यहाँ पर आप देखेंगे एक अभी जो ट्रांजैक्शन दिख रहा है ये हमारे Bank account में ट्रांसफर नहीं हुआ है। हालांकि ये ट्रांसफर इनकी तरफ से किया जा चुका है, अभी बैंक से कंफर्मेशन नहीं आई है। जैसे ही कंफर्मेशन आ जाती है तो यहाँ पर ये भी डिटेल अपडेट हो जाएंगी। तो यहाँ पर आपको जो भी अमाउंट दिखाए गए हैं, अगर कोई भी अमाउंट आपके Bank account में रिफ्लेक्ट नहीं होता है तो आपको यहाँ पर सेलेक्ट का ऑप्शन दिया गया है, आपको उस अमाउंट को सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट करने के बाद में नीचे की तरफ आपको कंप्लेंट को लिखने का बॉक्स डिस्प्ले हो जाता है, जहां पर आपकी जो भी कंप्लेंट है, आपका आधार लिंक नहीं है या फिर आपकी सब्सिडी आपके खाते में ट्रांसफर नहीं हो रही है, यहां पर आपको अपनी कंप्लेंट को लिख देना है। इसके बाद में नीचे की तरफ अटैचमेंट का भी ऑप्शन दिया गया है, तो यहां पर अगर आप कोई भी स्टेटमेंट अपलोड कर रहे हैं या फिर फिजिकल पेन से लिखी हुई कंप्लेंट को अपलोड कर रहे हैं तो यहाँ पर आपको ऐड अटैचमेंट के ऑप्शन पे क्लिक करके उस डॉक्यूमेंट को अटैच कर लेना है। इसके बाद में सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो यह तो तरीका हो गया आप इंडियन गैस में किस तरीके से सब्सिडी को चेक कर सकते हैं। अब हम बात कर लेते हैं भारत या फिर एचपी में अगर आपका कनेक्शन है तब कैसे आप अपनी सब्सिडी को चेक करेंगे। तो इसके लिए आपको my L P G dot in पर ही आ जाना है। तो यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि इंडियन गैस एजेंसी को छोड़ करके भारत गैस और एचपी में gas subsidy को चेक करने का जो तरीका है दोनों ही कंपनियों का सेम है। तो यहाँ पर मैं भारत गैस के ऑप्शन पे क्लिक कर लेता हूँ। तो यहाँ पर ये जो भारत गैस का पोर्टल है, पहले तो इस पोर्टल पर आप बिना ही रजिस्टर करे आप अपनी सब्सिडी को चेक कर पाते थे, लेकिन वर्तमान में भारत गैस और एचपी ने पूरा प्रोसेस चेंज कर दिया है। ये आप सभी की प्राइवेसी पॉलिसी को देखते हुए किया गया है। अब आपको इस पोर्टल पर रजिस्टर करना होगा, उसके बाद में ही आप अपनी सब्सिडी को चेक कर पाएंगे। तो यहाँ पर इस पोर्टल पर रजिस्टर होने के कई और भी बेनिफिट मिल जाते हैं। तो यहाँ पर आपको रजिस्टर करने के लिए आपको ऑप्शन दिएगा न्यू यूजर का, तो आपको इस ऑप्शन पे क्लिक करना है। क्लिक करते ही आपके सामने कंज्यूमर नंबर और रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर फिल करने का ऑप्शन डिस्प्ले हो जाता है। तो यहाँ पर आपको अपना कंज्यूमर नंबर जो कि आपकी पासबुक पर प्रिंटेड होता है वो फिल कर देना है और यहाँ पर आपका जो भी गैस एजेंसी से मोबाइल नंबर पंजीकृत है आपको फिल कर देना है। इसके बाद में आपको कंटिन्यू के ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ पर आपको कंटिन्यू के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर मैंने क्लिक किया है, लेकिन मेरा जो अकाउंट है पहले से रजिस्टर बता रहा है। तो यहाँ पर अगर आप फर्स्ट टाइम आएंगे तो यहाँ पर आप रजिस्टर के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आपको एक पासवर्ड और यूज़र आईडी क्रिएट करने के लिए बोला जाता है, जिसको क्रिएट करने के बाद में आपको यहाँ पर Sign-in के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है।
और यहाँ पर आपकी जो यूज़र आईडी है और जो पासवर्ड है फिल कर देना है और यहाँ पर जो कैप्चर कोड दिखाया गया है इसे सेम आपको टाइप कर देना है। इसके बाद में आपको लॉगिन के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। लॉगिन के ऑप्शन पे क्लिक करते ही कंज्यूमर की कंप्लीट इंफॉर्मेशन डिस्प्ले हो जाती है, जिसमें 17 डिजिट की जो एलपीजी आईडी है और कंज्यूमर का जो नेम है, जो आधार संख्या है और अकाउंट एक्टिव इनएक्टिव है आपके सामने डिस्प्ले आ जाता है। तो आपको यहाँ पर ओके के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो अब आप इस पोर्टल पर लॉगिन हो चुके हैं। यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन दिए गए हैं, इनका आप इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपको अपनी सब्सिडी को चेक करने के लिए व्यू सिलेंडर बुकिंग हिस्ट्री के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। रिफिल हिस्ट्री के ऑप्शन पे क्लिक करते ही आपके सामने एक ट्रांजैक्शन हिस्ट्री डिस्प्ले हो जाती है, जिसमें जो भी आपने सिलेंडर को बुक किया है, किस डेट को बुक किया है, क्या उसका इनवॉइस नंबर है और किस डेट को वो सिलेंडर डिलीवर किया गया है और उस सिलेंडर के लिए कितना आपने भुगतान किया है, यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है। साथ ही में यहाँ पर कितना अमाउंट आपको सब्सिडी के रूप में गवर्नमेंट ने ट्रांसफर किया है वो भी अमाउंट आप यहाँ पर देख पाते हैं। अमाउंट के साथ ही में सब्सिडी ट्रांसफर स्टेटस के ऑप्शन में आपको जिस अकाउंट में पैसे आपके ट्रांसफर किए गए हैं उस बैंक का नाम और यहाँ पर अकाउंट के लास्ट फोर डिजिट आपको दिखाए गए हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं किस डेट को आपको कितना अमाउंट ट्रांसफर किया गया है। तो यहाँ पर भी आपको अगर अकाउंट में सब्सिडी रिसीव ना हो या फिर आधार लिंक की प्रॉब्लम हो तो यहाँ पर भी आपको कंप्लेन का ऑप्शन दिया गया है। कंप्लेन फीडबैक के ऑप्शन पे क्लिक करके ऑनलाइन ही आप कंप्लेन दर्ज कर सकते हैं। तो यहाँ पर ये भारत गैस का मैंने बताया है। इसी तरीके से आप एचपी के पोर्टल पे लॉगिन करके यहाँ पर भी आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर मैं आपको दिखा रहा हूँ, कुछ इस तरीके का ऑप्शन वहाँ पर दिखाई देगा, आपको उस ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद में आप एचपी गैस कनेक्शन में भी इसी तरीके से सब्सिडी को चेक कर पाएंगे।
आशा करता हूँ आज की video
video आपको काफी पसंद आया होगा। इस video को लाइक करिएगा, चैनल पर नए हैं चैनल को भी सब्सक्राइब करिएगा। साथ ही में आपके मन में कोई सवाल है, किसी भी तरीके का सुझाव हो तो आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। तो मिलते हैं अपने नए किसी video में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद।